Hello everyone, welcome back to my new scalping series video. आप सभी का स्वागत है। तो काफ़ी टाइम बाद ये वीडियो आ रहा है क्योंकि मैंने आपको अपडेट भी किया था कि मैं आई सर्जरी के लिए जा रहा हूँ, तो इस वजह से मेरा पूरा एक वीक कोई भी वीडियो नहीं आया स्कैल्पिंग सीरीज़ का। और मैं थोड़ा अवॉइड कर रहा था स्क्रीन को यूज़ करना क्योंकि मेरा स्क्रीन टाइम जनरली काफ़ी ज़्यादा था, दस बारह घंटा मैं यही डिस्प्ले पे बैठता हूँ और मेरा सारा काम होता है ऑनलाइन। तो इस वजह से मेरा आँख का जो विज़न था वो थोड़ा ब्लर हो चुका था, मतलब अच्छा नहीं दिखता था, दूर का क्लियर नहीं दिखता था। और ज़्यादा देर ग्लासेस लगाने से क्या होता है कि मेरा हेडेक होता था रेगुलर बेसिस पे डेली, ठीक है। तो इस वजह से मैंने आई सर्जरी करवाया है। तो इसके बारे में इन डिटेल कभी कोई नया वीडियो बना दूंगा कि क्यों कराया, कहाँ कराया, कितना पैसा लगा, सब कुछ, क्योंकि बहुत सारे लोगों का सेम कॉमन क्वेश्चन रहता है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको स्कैल्पिंग करके दिखाने वाला हूँ बैंक निफ्टी ऑप्शन में। काफ़ी मज़ा आएगा, वीडियो को एंड तक देखना, स्किप करके मत देखो, और सीखने के लिए मिलेगा, ये मेरा गारंटी है। थोड़ा लंबा हो जाता है वीडियो, लेकिन सीखोगे आप काफ़ी अच्छे से, ठीक है। तो लाइक कर देना वीडियो को और शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों में। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं गाइज़। ओके गाइस, तो अभी टाइम हो रहा है नौ बज के अट्ठाईस मिनट। आप देख सकते हो पहला इंडिसीजन कैंडल यहाँ पे बनाया, फिर सेकंड कैंडल कैंडल यहाँ पे रेड कैंडल बनाया और काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बनाया। अब यहाँ पे देखो, ये पहले इधर सपोर्ट एरिया था, इसको डायरेक्टली यहाँ पे ब्रेक किया है और पुट साइड में और भी फॉल आने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई है। थोड़ा सा मैं वेट करता हूँ नेक्स्ट कैंडल का, उसके बाद मैं यहाँ पे एंट्री बनाऊँगा पुट साइड में। मैं यहाँ पे सैंतालीस हज़ार तीन सौ का पुट ऐड करके रखा है। आप देख सकते हो अभी करंट मार्केट प्राइस है सैंतालीस हज़ार दो सौ चौवालीस। तो ये कैंडल तो क्लोज करने वाला है, तो अब अब इसमें एंटर करने से कोई फ़ायदा है नहीं। आप देख सकते हो एक मिनट बचा हुआ है, तो नेक्स्ट कैंडल यहीं पे कहीं पे बनेगा आसपास। तो अगर उसमें अगर पुल बैक पे कहीं पे मिलता है तो मैं यहाँ पे एक छोटा सा स्कैल्पिंग करने का ट्राई करूँगा, ठीक है, उसमें। तो चलो इस कैंडल को क्लोज करने देते हैं, उसके बाद मैं एंटर करता हूँ तो अपडेट करता हूँ गाइस। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कैंडल काफ़ी सही बनाया है, तो मैं यहाँ पे 900 क्वांटिटी स्कैल्पर मोड, कैंडल लो का एसएल रहेगा। चलो बाय करते हैं। मैंने बाय कर लिया गाइस, छोटा सा स्टॉप लॉस रहेगा कैंडल लो का। देखते हैं कैसा मूव करता है। इसके अगेंस्ट मैं एटलीस्ट 40 पॉइंट कैप्चर करने का ट्राई करूँगा मैं यहाँ पे। देखते हैं 40 पॉइंट will be this, ठीक है, 398 या फिर 400 पे इसका प्रॉफिट बुक करेंगे, अच्छा टारगेट हो जाएगा। चलो देखते हैं। ए, वैसे तो यहाँ पे और भी फॉल आना चाहिए बैंक निफ्टी में, ए, अगर नहीं आता है तो बैड लक होगा, क्योंकि ऑलरेडी मे भी ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे फॉल आ चुका है तीन कैंडल का, तो मैं भी यहाँ पे एक ग्रीन बना दे, कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग can happen. तो हर चीज़ के लिए रेडी रहना चाहिए। चलो अभी ग्रीन में आ चुके हैं, 2000 का प्रॉफिट 3000 चल रहा है, ग्रेट।
<clears throat> चार हज़ार लॉन्ग शॉर्ट लगा देते हैं और मेरा स्टॉप लॉस कैंडल लो का ही रहेगा, सोलह पॉइंट का है और उसके अगेंस्ट में यहाँ पे फोर्टी पॉइंट कैप्चर करेंगे, ठीक है। तो लेट्स सी, यहाँ पे देखो मेरा ऑर्डर एग्जिट ऑर्डर ना रेडी है, तो स्टॉप लॉस यहाँ पे सिस्टम पे लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है। ज़रा सा भी मुझे अनसेफ फील होता है, मैं तुरंत यहाँ पे सेल पे क्लिक करते से ही पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो जाता है। तो इस वजह से मैं धन को यूज़ करता हूँ, ठीक है। आप भी यूज़ कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, मेरे लिंक के थ्रू करोगे तो आपको मेरा स्विंग ट्रेडिंग कोर्स फ्री में एक्सेस मिल जाएगा, ठीक है। उसका भी फॉर्म नीचे है अवेलेबल, तो उसको भर देना आप लोग, ठीक है। और इन डिटेल कैसे ज्वाइन करते हैं, इन डिटेल जानने के लिए नीचे टेलीग्राम चैनल का भी लिंक होगा, ठीक है, उसको ज्वाइन कर लेना, उसमें आपको पता लग जाएगा कि कैसे आपको मेरा स्विंग ट्रेडिंग कोर्स ज्वाइन करना है फ्री में, ओके। तो देखते हैं <clears throat> अभी ये कॉस्ट पे मूव कर रहा है, तीन चार हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। लेट्स सी, एक अच्छा सा स्पाइक बस ऊपर चाहिए मुझे। ए, मार्केट गिर रहा है लेकिन पुट का प्रीमियम उतना तेज़ी से नहीं बढ़ रहा है यार। आप देख सकते हो ये कैंडल यहाँ पे सेलिंग में जा रहा है, बट प्रीमियम जहाँ पे मैंने एंटर किया था वहीं पे है, तो ये थोड़ा सा एक गड़बड़ है। अगर ऐसा हुआ तो ईजिली हमारा एसएल चला जाएगा इसमें पंद्रह सोलह पॉइंट का। चलो कोई नहीं, फर्स्ट स्कैल्पिंग है, छोटा सा रिस्क है तो कोई इशू है नहीं, ठीक है, छोटा सा रिस्क दे देंगे मार्केट को। <clears throat> अगर दोबारा यहाँ पे कोई अच्छा सा कैंडल बनाता है तो मैं यहाँ पे क्वांटिटी ऐड भी कर सकता हूँ, क्योंकि ए, अच्छा अपॉर्चुनिटी रहेगा एक स्कैल्पिंग निकालने का मॉर्निंग में, ठीक है। तो लेट्स सी, फिर से ग्रीन में आता हुआ, बस एक स्पाइक चाहिए, ठीक है। चलो अच्छा है, स्पाइक मिल रहा है, आठ हज़ार, दस हज़ार, ग्रेट, बारह हज़ार सही है, पंद्रह हज़ार, फिफ्टीन थाउजेंड का यहाँ पे प्रॉफिट दिखाया है, ओके, सब सेवनटीन थाउजेंड, ग्रेट, अच्छा है। अब तो इसमें स्टॉप लॉस को और भी कम कर देंगे, इधर ही कहीं पे नाइन ई एम से नीचे निकाल दूंगा अगर रिवर्स होता है तो, ठीक है, क्योंकि सत्रह हज़ार का यहाँ पे प्रॉफिट दिखा रहा था। <clears throat> ओके, सोलह सत्रह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, इक्कीस हज़ार, बाईस हज़ार, ओके, बाईस हज़ार का मैक्सिमम प्रॉफिट दिखाएगा इस यहाँ पे। थोड़ा सा ये पुट में इंक्रीमेंट थोड़ा स्लो है, लेकिन कोई नहीं, ऑप्शन बाइंग में ऐसा ही होता है, थोड़ा सा <laughs> इसको झेलना पड़ता है। चलो ठीक है, बाईस हज़ार का यहाँ पे प्रॉफिट दिखाया है हाईएस्ट, ठीक है, ट्वेंटी टू थाउजेंड का। देखते हैं उन्नीस बीस हज़ार का फिर से प्रॉफिट चल रहा है। लेट्स सी, एक और सेलिंग कैंडल चाहिए, एक और सेलिंग कैंडल आएगा। अरे यार इतना अच्छा खासा प्रॉफिट जब <laughs> हाथ से जाता है तब पूरा ही डिमोटिवेशन आता है। कैंडल तो काफ़ी सही बनाया हुआ है, मैं इसको थोड़ा सा वेट करूँगा इसमें, जब तक कि ईएमआई के नीचे क्लोज नहीं करता है तब तक मैं इस ट्रेड को होल्ड करने का पूरा पूरा कोशिश करूँगा, क्योंकि ट्रेड लगाना, ठीक है, और ट्रेड को मैनेज करना दोनों बहुत ही डिफरेंट होता है। और ट्रेड मैनेजमेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ट्रेड पंच करने से ज़्यादा, ठीक है। आप ट्रेड तो पंच कहीं पे भी कर दोगे, लेकिन उसको मैनेज करना सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। ओके, आप देख सकते हो इस ट्रेड में बाईस हज़ार का प्रॉफिट ऊपर दिखा रहा था और अभी ये लॉस में आ चुका है सोलह सौ दो हज़ार के आसपास। तो ये चीज़ थोड़ा सा गड़बड़ है। फिर से प्रॉफिट में चार हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार, ओके ग्रेट, बारह हज़ार, चलो अच्छा है, रिजेक्शन नीचे से आ रहा है इसको। फिर से बारह तेरह चौदह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। आई होप इस बार अपना टारगेट आ जाए। <laughs> चौदह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, एकदम रोलर कोस्टर वाला ये <laughs> ट्रेड हो चुका है अब तो। <laughs> अब तो इसमें <laughs> एकदम क्यूरियोसिटी बढ़ चुकी है कि भाई अब तो चाहिए टारगेट। <laughs> चलो पंद्रह हज़ार। बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये मैं बाद में डबिंग कर रहा हूँ, भाई ये रियल टाइम चल रहा है, क्या दिखा दूँ आपको। <laughs> ए, ये देखो, ये मेरा डेल्टा एक्सचेंज का ट्रेड चल रहा है, नाइन थर्टी सिक्स टाइम हो रहा है, ठीक है। आई होप आपको दिख रहा होगा। ये रियल टाइम में जो चल रहा है ना मार्केट में, मैं इधर बैठा हूँ, ट्रेड कर रहा हूँ, कैमरा से रिकॉर्ड हो रहा है, तो ये रियल टाइम इमोशन है, ठीक है। और यही चीज़ सिखाने का कोशिश करता हूँ, ओके। और यहाँ पे भी नाइन थर्टी सिक्स टाइम हो रहा है, तो ये डबिंग नहीं हो रहा है, ये मतलब लाइव ट्रेड चल रहा है, live trading हो रहा है, ओके। तो बहुत सारे लोगों को डाउट रहता है। <clears throat> लेट्स सी, ओके सोलह हज़ार। आई होप इस बार अपना टारगेट आ जाएगा विदाउट एनी फर्दर डिले। <laughs> चलो वन टू थ्री गो। अगर इसके ऊपर निकलता है तो टारगेट आ जाएगा ईजिली, इसके ऊपर निकलने दो, ठीक है। इसके ऊपर निकलता है तो अपना टारगेट हिट करेगा। सत्रह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो ये तीन चार कैंडल का ये टॉप है और हर कैंडल की क्या है, बुलिश कैंडल है, मतलब एकदम बायर वाला कैंडल है। अगर ब्रेक करेगा तो ईजिली स्पाइक मार देगा ऊपर, अगर नहीं किया ना तो वो भी स्पाइक नीचे की तरफ वैसा ही होगा, एसएल जाएगा अपना। इनफैक्ट मैं तो सोच रहा हूँ कि, हम्म, यहाँ पे क्वांटिटी ऐड कर दूँ नाइन हंड्रेड, चलो कोई नहीं, नाइन हंड्रेड पे ही रहने देते हैं। मैं यहाँ पे क्वांटिटी ऐड कर सकता हूँ क्योंकि सिनारियो काफ़ी अच्छा है यहाँ से ऊपर जाने का, मतलब chances are very high, eighty percent chances है कि इसको ब्रेक कर देगा ऊपर की तरफ, ठीक है। और बैड लक रहा तो नीचे आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बैड लक क्या ही बोले, ट्रेडिंग है, पार्ट ऑफ गेम होता है लॉस प्रॉफिट, तो जो भी होगा एक्सेप्ट कर लेंगे। लेकिन चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई है कि ऊपर ब्रेक करेगा, क्योंकि ये कैंडल देखो और उसके बाद वाला कैंडल देखो कितना ज़्यादा ये कमज़ोर कैंडल है, मतलब बायर इसमें बिल्कुल भी मार्केट को ऊपर की तरफ नहीं ले जा पा रहा है, तो बायर नहीं ले जा पा रहा है तो मार्केट में सेलर का दबदबा है, तो यहाँ से गिर सकता है ईजिली, ठीक है। तो देखते हैं, बस इस जोन के ऊपर एक कैंडल क्लोज करने दो, चलो सही है। फिर से सोलह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है सत्रह हज़ार, ओके, अठारह हज़ार, बाईस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, ओके, तीस हज़ार, ओके, <laughs> सैंतीस हज़ार, टारगेट हिट गाइस। तो अपना टारगेट हिट हो गया एकदम हैकर और व्हाट वाला। <laughs> आप लोग कमेंट सेक्शन में एकदम हैकर और व्हाट स्पैम कर दो और वीडियो को लाइक कर देना। फर्स्ट स्कैल्पिंग में मेरा जो प्रॉफिट हुआ है वो thirty five thousand nine hundred twenty rupees का हुआ है। काफ़ी बढ़िया टारगेट था, एकदम मस्त, मज़ा आ गया, ठीक है। मॉर्निंग में ज़्यादा लालच भी नहीं करने का, मार्केट एकदम इनडिसीजन मोड में रहता है, कहीं पे भी मूव करेगा, तो आप जहाँ तक कैप्चर करते हो बस आपका वही प्रॉफिट होता है, ठीक है। इसमें एकदम बहुत ही बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड के साथ मैंने ये ट्रेड को कैप्चर किया। आई होप ये ट्रेड काफ़ी मज़ा आया होगा, तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दिया करो, कोई भी अगर ट्रेडिंग सीखना चाहता हो तो। तो मैं नेक्स्ट स्कैल्पिंग करता हूँ गाइस, तो आपको अपडेट करता हूँ। स्टे ट्यून। ओके गाइस, तो अभी आप देख सकते हो टाइम हो रहा है दस बज के चालीस मिनट और मैं यहाँ पे वेट कर रहा था एक कंसोलिडेशन या फिर पुल बैक का, वो बिल्कुल मिल चुका है और ये अच्छा कैंडल मिल रहा है यहाँ पे एंट्री करने के लिए। तो मैं यहाँ पे पुट साइड में एंटर, अरे यार ऊपर निकल गया, रुक जाओ, ए, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ये काफ़ी ऊपर निकल गया। <clears throat> चांसेस आर वेरी हाई कि यहाँ से एक अच्छा सा फॉल आएगा, तो फिर एक 352 पे अभी चल रहा है ना, तो 350, 352 ऐसा चल रहा है। चलो मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ गाइस। थोड़ा सा अगर नीचे आता है, नीचे विक्स लगाने दो तो फिर ओके, हाँ, थ्री फिफ्टी, थ्री फोर्टी, चलो थ्री फोर्टी सेवन पे, थ्री फोर्टी सिक्स पे मैंने बाय कर लिया। ओके गाइस, तो अभी देखते हैं, छोटा सा रिस्क रहेगा, अगर नाइन ई एम ए से नीचे क्लोज करता है तो मैं इस ट्रेड को कट कर दूंगा, एग्जिट कर दूंगा। ये मेरा दूसरा स्कैल्पिंग होने वाला है और काफ़ी देर वेट करने के बाद मैंने ये ट्रेड लिया है। आप देख सकते हो ये एक सपोर्ट एरिया था, इसको यहाँ पे ब्रेक किया इस कैंडल ने। अगर यहाँ से ये कंटिन्यू करता है सेलिंग तो एक अच्छा सा इसमें गेन आ जाएगा, ठीक है। तो लेट्स सी इसमें कैसा मूव करता है, वेट करेंगे, बिल्कुल छोटा सा स्टॉप लॉस रहेगा इसमें, लॉन्ग शॉर्ट इसमें लगाते हैं। ओके, नाइन ई एम ए से नीचे क्लोज करेगा, तेरह चौदह पॉइंट का लॉस लेंगे, उससे ज़्यादा नहीं लेंगे, ठीक है। और इसके अगेंस्ट में हम फोर्टी पॉइंट यहाँ पे कैप्चर करेंगे। चलो लेट्स सी, ये मेरा दूसरा स्कैल्पिंग होने वाला है गाइस। तो देखते हैं, इतना बड़ा स्टॉप लॉस नहीं रहेगा, वन इस टू फोर का ये ट्रेड है। अभी इसमें करंट रनिंग प्रॉफिट है नौ हज़ार दस हज़ार का। टोटल ओवरऑल प्रॉफिट का बात करोगे तो फोर्टी सेवन थाउजेंड का, फोर्टी एट फोर्टी नाइन। ओके, अच्छा है, ए, पूरा रिवर्स हो गया यहाँ पे, इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा था। टोटल यहाँ पे फोर्टी नाइन थाउजेंड का प्रॉफिट आ चुका था, लेकिन अभी प्रॉफिट घट के फिर से कॉस्ट पे आ चुका है। कोई नहीं, अगर ये नीचे आता है ना तो इसको छोटे से लॉस में कट कर देंगे, लेकिन प्रॉपर अपने जगह पे प्रॉफिट बुक किया जाएगा। ओके, चलो फिर से ये ग्रीन में आता हुआ तीन चार हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। लेट्स सी, ओके, बस एक स्पाइक चाहिए यहाँ पे, ईजिली आ जाएगा, क्योंकि अगर आप देखोगे इधर मल्टीपल बायर्स यहाँ पे एंटर किया है तो कहीं ना कहीं सेलिंग आएगा इन बायर्स के चक्कर में, ठीक है, क्योंकि ये जो भी बाय किए हैं वो कहीं ना कहीं यहाँ पे पैनिक में होंगे, तो वो अगर एग्जिट करते हैं तो सेलिंग आ जाएगा। और मार्केट ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे कमज़ोर दिख रहा है, ठीक है, तो कमज़ोर दिख रहा है तो सेलर यहाँ पे फिर से हावी हो सकता है और मार्केट में एक नया सेलिंग स्टार्ट कर सकता है। तो अभी करंटली छः सात आठ हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। ओवरऑल प्रॉफिट लॉस फिर से यहाँ पे forty three forty five thousand का चल रहा है। अगर इसमें सिक्सटी थाउजेंड प्लस प्रॉफिट होगा टोटल तो फिर इसमें प्रॉफिट बुक किया जाएगा। ओके, तो let's see, देखते हैं फिर से ग्यारह बारह हज़ार का प्रॉफिट तो चल रहा है गाइस। और ये बा-, एक बार इस रेंज का ब्रेकआउट आना ज़रूरी है, अगर इसके ऊपर निकलता है तो ईजिली अपना टारगेट आ जाएगा, ठीक है। और बहुत सारे लोगों का एक क्वेश्चन रहता है कि एक ट्रेड में आपका ब्रोकरेज कितना लगता है। जैसे ये मैंने ट्रेड लिया ना, तो अप्रॉक्स इस ट्रेड में जो ब्रोकरेज लगेगा वो 500 से 600 के बीच में लगेगा, ठीक है। तो ऐसा ब्रोकरेज लगता है। अगर मैं ए, दो ट्रेड लेता हूँ तो दोनों में मिला के 1000 के आसपास ब्रोकरेज लगेगा, बाकी सारा मेरा प्रॉफिट रहेगा। ओके, तो ब्रोकरेज उतना नहीं सोचना चाहिए, ठीक है। अगर आप कोई भी बिजनेस करते हो तो उसमें आपको रेंट भरना पड़ता है, इधर भी समझो कि आप रेंट भर रहे हो, आपका प्रोसेस पे ध्यान रहना चाहिए, ठीक है, कि बस मुझे अच्छे से अपना प्रोसेस फॉलो करना है, ट्रेड करना है, प्रॉफिट करना है, ठीक है। बाकी ब्रोकरेज तो थोड़ा बहुत जाएगा ही जाएगा, उसमें तो आप कुछ भी कर लो बचा नहीं सकते। चालीस रुपया ब्रोकर को जाता है और बाकी जितना है सब गवर्नमेंट को जाता है। इतना तरह का टैक्स इस पे लगता है, एसटीटी तो क्या तो क्या <laughs> टैक्स भरो बस, ठीक। ट्रेडर बनना इतना आसान नहीं होता है, इतना सारा दुनिया भर का टैक्स भरो, लॉस हो प्रॉफिट हो फ़र्क नहीं पड़ता, टैक्स इधर चार्जेस भरोगे ही। अगर गलती से आप प्रॉफिट कमा लिए एक साल में तो फिर उसमें भी फिर थर्टी परसेंट टैक्स भरो, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है एज ए ट्रेडर पैसा। तो ये सब मत सोचो, बस प्रोसेस पे ध्यान दो, सोचो कि हाँ जो चलो जितना लेना है लो भाई, मुझे मेरा काम करना है, पैसा कमाने पे फोकस करना है। एक बार इसको ब्रेकआउट करने दो तो फिर मज़ा आएगा। एक बार यहाँ पे बार बार रिजेक्शन ले रहा है, दैट्स वाई थोड़ा सा ये ट्रेड मुझे डर का ऐसा <laughs> माहौल बनाता हुआ दिख रहा है कि इसमें लॉस में निकलना पड़ सकता है, ठीक है। अगर इस इसके ऊपर क्लोज कर देता है तो फिर मैं ओवर कॉन्फिडेंट हो जाऊंगा कि हाँ चलो ठीक है, ये ट्रेड अपना प्रॉफिट में आ जाएगा। चलो फिर से नौ दस हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है गाइस। इस बार आई होप ब्रेक कर देगा।
और ये दूसरा स्कैल्पिंग है। काफ़ी वेट करने के बाद मैंने ये ट्रेड लिया है। फर्स्ट स्कैल्पिंग इधर लिया था और दूसरा स्कैल्पिंग मैंने इतना देर वेट करने के बाद लिया है। तो देखते हैं, काफ़ी सोच समझ के ट्रेड लिया गया है। तो बस प्रोसेस पे ध्यान देना है और वेट करना है, ठीक है। आपका जो भी प्रॉफिट लॉस होगा ये बाद का बात है, आप अभी ट्रेड में होना तो इसमें बस आपका पूरा फोकस इसमें होना चाहिए। हाँ चलो ठीक है, ट्रेड को कैसे हमें मैनेज करना है, ठीक है। लॉस और प्रॉफिट हो फ़र्क नहीं पड़ता, आपको अपने प्रोसेस को हमेशा फॉलो करना है, ठीक है। मेरा एग्जिट ऑर्डर यहीं पे रेडी है, अगर गलती से भी यहाँ पे रेड कैंडल बनाता है ईएमए को क्रॉस करके, मैं तुरंत में एग्जिट कर दूंगा। कोई भी मोह माया नहीं रहता है। आप लोग क्या गलती करते हो कि आप स्टॉप लॉस को बुक करते नहीं हो, मतलब आपको डर लगता है कि यार स्टॉप लॉस ऐसे कैसे बुक कर लूँगा। भाई स्टॉप लॉस अगर हिट हो रहा है ना तो उसको एक्सेप्ट करो, रिस्पेक्ट करो अपने स्टॉप लॉस को, क्योंकि अगर नहीं रिस्पेक्ट करते हो तो आपका वही छोटा सा लॉस बड़े लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा और फिर वो रिकवर नहीं होता है। छोटे लॉस को आप रिकवर कर लोगे ईजिली, लेकिन बड़े लॉस को रिकवर नहीं कर सकते आप, ठीक है, क्योंकि आप कितना भी फाइट करोगे क्या ही हो जाएगा, नहीं रिकवर होता है भाई। तो आप प्लीज़ स्टॉप लॉस पे निकला करो जहाँ पे भी आपका डिसाइडेड, जैसे मुझे पता है कि अगर नाइन ई एम ए से नीचे एक, एक भी कैंडल क्लोज करेगा मुझे निकलना है इससे, ठीक है, एनी how उसमें वेट करना ही नहीं है, दोबारा एंटर कर लूँगा वो अलग बात है, लेकिन एट ए टाइम जो मुझे दिखेगा कि एग्जिट करना है ट्रेड से वो करना है मुझे, ठीक है। <clears throat> फिर से यहाँ से रिजेक्शन लिया है, फिर से यहाँ पे दस हज़ार का प्रॉफिट चल ए, दिखा रहा था, बट ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज, आप देख सकते हो बार बार यहाँ से सेलिंग में कन्वर्ट हो रहा है। तो इस बार देखते हैं कैसा क्या होता है, अगर ब्रेकआउट आ जाता है इसमें तो फिर अच्छा है, वेल एंड गुड, नहीं आता है तो फिर वो भी अच्छा है। I think ये ट्रेड को लॉस में ही कट करना पड़ेगा, जिस हिसाब से यहाँ पे रिवर्सल आ रहा है, I don't think कि ये हमें पैसा दे पाएगा। अगर इसके नीचे क्लोज करता है तभी एग्जिट किया जाएगा। ड्यूरिंग द ट्रेड इतना ज़्यादा इमोशन का ये होता है ना, I think ये सेल करना चाहिए। मैंने ये तेरह हज़ार के लॉस में एग्जिट कर दिया गाइस। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें तेरह हज़ार पाँच सौ के आसपास लॉस हुआ है। फर्स्ट ट्रेड में मेरा प्रॉफिट हुआ था और इसमें एक छोटा सा लॉस हुआ है। तो रिस्क रिवॉर्ड देखोगे सही रहता है, ठीक है। छोटे से लॉस में इसको मैंने कट कर दिया। आपने देखा होगा मुझे ज़रा सा भी मोह माया नहीं लगा इस ट्रेड को कट करने में, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है अगर दोबारा सेटअप बनेगा ना दोबारा एंटर कर लूँगा मैं, लेकिन गलत ट्रेड को होल्ड नहीं करना है, ठीक है। लूजर्स को सबसे पहले कट करो। आप लोग हमेशा पढ़ते हो कि cut your loser hold your winners, लेकिन आप लोग फॉलो नहीं करते हो, ठीक है। मैं फॉलो करता हूँ। तो यहाँ पे अगर दोबारा एंट्री बनता है तो मैं एंटर करूँगा गाइस, तो वीडियो में बने रहें, लाइक कर देना वीडियो को। ओके गाइस, तो देख सकते हो कि कट your losers का क्या मतलब होता है। मैंने इस ट्रेड को इतना छोटा सा पॉइंट पे लॉस में बुक किया था ठीक है। और उसके बाद देखो मार्केट कहाँ से फॉल करके कहाँ तक आया हुआ है। तो हमेशा आप अपने लॉसेस को ना कट किया करो। चलो अभी मुझे यहाँ पे रिवर्सल ट्रेड दिख रहा है तो मैं यहाँ पे बाइंग का प्लान करता हूँ। आप देख सकते हो मैंने इधर ही कहीं पे शॉर्ट किया था इस एरिया पे कहीं पे, लेकिन मार्केट रिवर्स हो गया, मैंने यहाँ पे एग्जिट कर लिया था। अभी मार्केट क्या किया है कि ये रिवर्सल का प्लान कर रहा है। अगर आप देखोगे तो ये मेजर रेजिस्टेंस एरिया था जो कि मार्केट में सेलर को कॉन्फिडेंट मतलब कॉन्फिडेंस में रख रहा था, ठीक है। लेकिन जैसे ही इस लेवल का ब्रेकआउट आया, अब ये सारे सेलर्स जितने भी इधर सेलर्स आपको दिख रहे हैं, ये कहीं ना कहीं ये पैनिक में होंगे कि यार कहीं ना कहीं मार्केट ऊपर जाने का ट्राई तो कर रहा है और अगर ऊपर गया तो फिर बड़ा ऊपर चला जाएगा, ठीक है, मतलब बड़ा तेज़ी से ग्रीन कैंडल बनाएगा, तो इसमें इन सारे सेलर्स का बड़ा नुकसान हो सकता है, ओके। तो अगर यहाँ पे एक और बाइंग स्टार्ट होता है तो मैं यहाँ पे बाइंग का प्लान करता हूँ, ठीक है। तो सैंतालीस हज़ार एक सौ का कॉल, ये थोड़ा रिवर्सल ट्रेड रहेगा, ठीक है। कॉल साइड में तो मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है ट्रेड करने का, लेकिन जो भी सिस्टम पे दिख रहा है मुझे, मैं उसको फॉलो करता हूँ, ठीक है। ए, क्योंकि कोई भी रेजिस्टेंस एरिया है नहीं ऊपर से सेलिंग करने का, तो फिर अगर ऊपर जाएगा तो तेज़ी से ऊपर निकल सकता है, ओके। तो ये कैंडल क्लोज करने देते हैं, उसके बाद मैं यहाँ पे चलो 900 क्वांटिटी बुलिश कैंडल आएगा तभी एंटर करूँगा, देख लेते हैं थोड़ा सा, अदरवाइज़ यहाँ पे कहीं डम ना कर दे ये सारे बायर्स को यहाँ पे ट्रैप ट्रैप करके। तो एक अच्छा सा बुलिश कैंडल आने दो, देन मैं वहाँ पे एंटर करूँगा छोटे से स्टॉप लॉस के साथ। ये मेरा थर्ड स्कैल्पिंग होने वाला है, देख सकते हो मैंने एक भी स्कैल्पिंग नहीं किया है इन दोनों के अलावा। ये मेरा पहला स्कैल्पिंग था, ये मेरा दूसरा स्कैल्पिंग था। टोटल अभी बाईस हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये का पॉजिटिव है, ठीक है। अभी ए, मेरा ये थर्ड ट्रेड रहेगा। अभी यहाँ से पॉसिबिलिटीज़ है कि एक और अच्छा सा ग्रीन कैंडल बना दे, तो बस इसी को फॉलो करना है और तीन सेकंड बचा हुआ है। चलो मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ गाइस, ठीक है। 339 पे मैंने एक यहाँ पे एंटर किया है, छोटा सा स्टॉप लॉस रखूँ रखूँगा इसमें, लॉन्ग पोजीशन इसमें मैंने बाय किया है और जो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा ईएमए के नीचे 10 पॉइंट का और टारगेट इसमें 40 पॉइंट का रखेंगे, ठीक है। ये मेरा स्कैल्पिंग होगा, लेट्स सी कैसा मूव करता है। अगर नीचे आता है तो मैं छोटे से स्टॉप लॉस में एक्सेप्ट करके बाहर आ जाऊंगा, अदरवाइज इसमें चलो सात आठ हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, <clears throat> नौ हज़ार एंटर करते से ही अच्छा प्रॉफिट, ग्यारह हज़ार, ग्रेट। देखते हैं अगर ऊपर जाएगा तो तेज़ी से जाएगा क्योंकि बहुत सारे लोगों का स्टॉप लॉस ऊपर लगा हुआ है, ओके तेरह हज़ार। टोटल ओवरऑल प्रॉफिट लॉस का बात करोगे तो यहाँ पे फिर से बत्तीस तीस हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है और इसमें टोटल प्रॉफिट इधर आने दो, फोर्टी पॉइंट का कैप्चर करने का पूरा पूरा कोशिश किया जाएगा, ओके तेरह हज़ार, बारह, अगर इसके ऊपर क्लोज करता है तो चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई होगा टारगेट आने का, ठीक है। इस लाइन के ऊपर अगर इस जोन के ऊपर कैंडल क्लोज करता है तो थोड़ा सा नीचे आ गया। तेरह हज़ार का प्रॉफिट चल रहा था, अभी इसमें चार हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। ओके चलो ब्रेकआउट तो कर देगा आई थिंक, अच्छा है। ग्यारह बारह हज़ार का चल रहा है। कॉल साइड में मेरा वैसे कोई भी मतलब एनालिसिस ऐसा नहीं है कि कॉल साइड में ट्रेड को होल्ड करना है, क्योंकि सेंटिमेंट भी नेगेटिव है, मार्केट भी नेगेटिव है, तो ये थोड़ा सा रिस्की ट्रेड है कि ट्रेंड के अगेंस्ट में मैंने ट्रेड किया है। मुझे जो चार्ट पे दिखता है वो करता हूँ, बाकी जो चार्ट पे अगर दिख रहा है वही मुझे भी लग रहा है तो उसमें मैं थोड़ा ज़्यादा कॉन्फिडेंस फील करता हूँ। लेकिन जो मुझे चार्ट पे दिख रहा है और कॉन्फिडेंस नहीं है तो उसमें थोड़ा सा <laughs> डरा हुआ ट्रेड रहता है कि हाँ डर डर के ट्रेड कर रहा हूँ, कंजर्वेटिव मोड में रहता हूँ, ठीक है। डरता तो नहीं हूँ ट्रेड करने से, लेकिन कंजर्वेटिव मोड में रहता हूँ कि हाँ ठीक है इसमें थोड़ा क्विक निकलना है, ऐसा माइंड में रहता है। जब अच्छा खासा प्रॉफिट आपका ये लॉस में कन्वर्ट होता है ना तो काफ़ी बुरा लगता है। लास्ट ट्रेड भी अच्छा खासा आई थिंक सत्रह हज़ार का ग्रीन में था और वो रिवर्स होके उसमें मेरा तेरह हज़ार का लॉस में बुक करना पड़ा। ए, तो लेट्स सी, देखते हैं इस बार ब्रेकआउट अगर कर दे तो फिर मज़ा आ जाएगा। थ्री फोर्टी एट चल रहा है, आठ नौ हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है इसमें। यहाँ से एक अच्छा सा बाइंग तो आना चाहिए क्योंकि लोगों के स्टॉप लॉसेज हैं ऊपर, तो एक स्टॉप लॉस अगर हिट करता है तो अपना टारगेट आ जाएगा, ठीक है। अभी आठ हज़ार नौ हज़ार का प्रॉफिट यहाँ पे रनिंग प्रॉफिट है ग्यारह हज़ार। चलो इस बार ब्रेकआउट कर दो बारह हज़ार। अगर इस बार ब्रेकआउट नहीं कर पाएगा तो ये ट्रेड थोड़ा रिस्की हो जाएगा। ओके सोलह हज़ार सत्रह हज़ार, ओके अठारह हज़ार, चलो अच्छा है ब्रेकआउट कर दिया है। अठारह हज़ार, इक्कीस हज़ार, ग्रेट, बाईस हज़ार, तेईस हज़ार, चौबीस हज़ार। अगर यहाँ तक भी आता है ना तो देखेंगे चौबीस हज़ार का मैक्सिमम प्रॉफिट दिखाया है इसमें। थोड़ा सा यही यही गेम है, पूरा साइकोलॉजी का गेम है कि आप कितना होल्ड कर पाते हो अपने विनर्स को। चौबीस हज़ार मे बी ये रिवर्स हो जाए और लॉस में भी बुक करना पड़े। ओके सत्ताईस हज़ार, ओके तीस हज़ार, ओके। वैसे तो इस ट्रेड को कट कर देना चाहिए गाइस। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के प्रॉफिट में मैंने इस ट्रेड को कट कर दिया। क्यों कट कर दिया? मे बी ये ऊपर चला जाए, लेकिन मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डर लग रहा था। ओके टारगेट भी हिट हो गया गाइस, इनफैक्ट और भी ऊपर जा रहा है, लेकिन मुझे ना इस ट्रेड में रिवर्सल ट्रेड में मेरा ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ नहीं रहा था, दैट्स वाई मैंने इधर कहीं पे प्रॉफिट बुक कर लिया। अभी आप ओवरऑल प्रॉफिट लॉस देखोगे तो अभी अपना forty seven thousand one hundred forty seven rupees का प्रॉफिट हो चुका है, ठीक है। तो अच्छा था ट्रेड, ठीक है। मेरा ये तीसरा ट्रेड था, बढ़िया था ओवरऑल, हम अच्छे से ग्रीन में हैं, ज़्यादा ओवर ट्रेड भी नहीं किया और अभी अप्रॉक्स फिफ्टी थाउजेंड के प्रॉफिट में। ओके तो चलो यहीं पे एंड करते हैं गाइज, क्योंकि मैंने आई सर्जरी करवाया, मैंने आपको ऑलरेडी बताया है।
तो ज़्यादा स्क्रीन टाइम नहीं दे सकता क्योंकि मुझे डॉक्टर ने सजेस्ट किया है कि अभी ज़्यादा एग्रेसिव आठ दस घंटा ऐसा स्क्रीन पे नहीं रहना है, ठीक है। तो इस वजह से यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और धन में अकाउंट ओपन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उससे क्या होगा कि आप फ्री में मेरा स्विंग ट्रेडिंग का कोर्स देख पाओगे, ठीक है। तो गूगल फॉर्म भर देना, टेलीग्राम पे इसका इन डिटेल आपको मिल जाएगा कि कैसे आपको मेरा स्विंग ट्रेडिंग का कोर्स फ्री में मिलेगा। मेरा फ्री का टेलीग्राम चैनल का भी लिंक नीचे है डिस्क्रिप्शन में। तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर दो और जो भी कमेंट है आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं उसका आंसर करूंगा, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, love you all, bye bye, Radhe Radhe.